Hello everyone, this is Himanshu back with another video. जैसा कि आपको पता है कि मैंने पिछली वीडियो CFA institute के investment foundation program पे बनाई थी, जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर प्रोग्राम है और सबसे बड़ी बात प्रेस्टीज इंस्टीट्यूट से करने को मिलता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो उसी वीडियो का आज Part 2 लेकर आया हूँ, जिसमें मैं आपके बहुत सारे क्वेश्चंस की क्वेरी देने वाला हूँ जो आप लोगों ने मेरे से comment box में पूछे या डायरेक्टली मेरे से Instagram पे कनेक्ट करके पूछे, तो उन क्वेश्चंस की क्वेरी मैं इस Part 2 में देने वाला हूँ। और अगर आपने मेरी Part 1 की वीडियो अभी भी नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली जाके देख सकते हैं, because उसके बाद आपको इस वीडियो को ज़रूर समझने में हेल्प मिलेगी Part 2 को, राइट। और उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा Part 1 का, तो वहाँ से भी आप जाके वीडियो को देख सकते हैं। वीडियो को ज़रूर देखिएगा because बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, जैसा कि मैंने कहा, और काफ़ी प्रेस्टीज इंस्टीट्यूट से आपको investment foundation program का certification करने को मिलता है बाय दी CFA institute. तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले इस चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिए, बेल icon को प्रेस कर लीजिए, ताकि फ्यूचर में आने वाले ऐसे कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशन जिनमें मैं बात करने वाला हूँ free education, free courses की, वो आपसे ना छूटें। तो आज ही इस चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल icon को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि Part 1 में मैंने इस प्रोग्राम के कुछ बेसिक्स के बारे में कवर करा है कि कौन सा certification है, कौन से इंस्टीट्यूट से करवाया जाता है, क्या प्रेस्टीज है उस इंस्टीट्यूशन की और आ, क्या certification करने को मिलता है आपको उस इंस्टीट्यूट से। तो इन सब चीज़ों को मैंने Part 1 में कवर करा। Part 2 में जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्वेश्चंस की क्वेरी कवर करने वाला हूँ, तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो है एग्जाम फीस से रिलेटेड और books के चार्जेस से रिलेटेड। क्या books के कोई चार्जेस हैं? देखिए, कुछ टाइम पहले तक इस एग्जाम की फीस चार्ज करी जाती थी, जो कि होती थी ढाई सौ डॉलर के आसपास, बट कब से ये चार्ज होना बंद हुई है इस बारे में मुझे कोई कंफर्मेशन नहीं है। बट हाँ, अब ये एग्ज़ाम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप ऑनलाइन जाके जब भी रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। और अगर मैं बात करूं books से रिलेटेड, तो books की भी कोई फीस नहीं है, जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं। Books यहाँ पे लिखा हुआ है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं वंस you register, या ना भी करें तब भी आप अपनी पीडीएफ्स डाउनलोड करके रख सकते हैं, उनको पढ़ सकते हैं, उनके बारे में और ज़्यादा जान सकते हैं, राइट। तो देखिए, आपसे इस एग्जाम से रिलेटेड या कोई भी बुक से रिलेटेड फीस चार्ज नहीं करी जाती, जैसा कि CFA institute खुद ही कहता है it's a no cost program. तो यहाँ पे कोई भी किसी भी तरह की कॉस्ट इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। ये हमारे हो गया पहले क्वेश्चन का आंसर। तो आज का जो दूसरा क्वेश्चन है जो कि मेरे से Instagram पे पूछा गया था कि 180 डेज जो इस प्रोग्राम को करने के लिए आपका क्राइटेरिया है कि आपको इस प्रोग्राम को 180 डेज में ही कंप्लीट करना है, ये किस दिन से काउंट होता है? या आप जब जिस दिन से अकाउंट क्रिएट करते हैं उस दिन से काउंट होता है, या जिस दिन से आप रजिस्टर करते हैं इस प्रोग्राम में उस दिन से काउंट होता है? देखिए, अकाउंट क्रिएट करना और रजिस्ट्रेशन करना it's a different process. Account create करने का मतलब आप एक अपना आईडी और पासवर्ड जनरेट कर रहे हैं, that is simple, उसके अलावा उसका कोई ज़्यादा मतलब नहीं है। रजिस्ट्रेशन मतलब आप किसी प्रोग्राम में इन्वॉल्व हो रहे हैं, उसमें रजिस्टर कर रहे हैं, राइट। तो आपके जो 180 डेज काउंट होंगे वो होंगे रजिस्ट्रेशन से, ना कि अकाउंट क्रिएशन से। अकाउंट क्रिएशन, लॉगिन और पासवर्ड्स क्रिएट करना, वो उस दिन उस दिन से आपके 180 डेज काउंट नहीं होंगे, 180 डेज काउंट होंगे आपके रजिस्ट्रेशन से, जिस दिन आप investment foundation program में रजिस्टर करेंगे और आपको क्लियरली लिखा हुआ आएगा कि आपके 180 डेज में आपको इस प्रोग्राम को कंप्लीट करना है with the final examination, right. तो ये तो हमारा हो गया दूसरे क्वेश्चन का आंसर। तीसरा क्वेश्चन जो हमारा है वो है criteria for unlocking final exam. Final exam को अनलॉक करने के लिए, देने के लिए क्या क्राइटेरिया है। देखिए यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताने वाला हूँ। final exam को देने से पहले आपको दो मॉक एग्जाम्स देने हैं, mock exam A, mock exam B, जिनमें आपको 70% से ज़्यादा दोनों में स्कोर करना है, 70% या 70% से ज़्यादा दोनों मॉक एग्जाम में स्कोर करना है और आपको 30 डेज का वेट करना है from the date of registration in this program. ये तीनों क्राइटेरिया मीट होने के बाद आप अपना final exam दे सकते हैं। मतलब पहला हो गया, आपको 30 दिन तक वेट करना है फाइनल एग्जामिनेशन को अनलॉक करने के लिए, देने के लिए, राइट। और आपको दो मॉक एग्जाम देने हैं, mock exam A, mock exam B. दोनों एक मॉक एग्जाम में जब आप 70% से ज़्यादा स्कोर करेंगे तभी आप फाइनल एग्जामिनेशन में अपीयर हो पाएंगे और उसे अनलॉक कर पाएंगे, राइट। जैसा कि इसके ऊपर मेरे से क्वेश्चन पूछा गया था कि final exam को अनलॉक कैसे करना है, तो अब आपको पता लग गया होगा कि final exam को अनलॉक करना ईजी टास्क नहीं है, आपको पढ़ना पड़ेगा, मॉक एग्जाम देने पड़ेंगे दोनों। वेट करना is like thirty days का वेट करना है कि 180 डेज आपको मिलते हैं, 30 डेज का वेट करना है, उसके बाद एग्जाम दे सकते हैं, because immediately आप एग्जाम में final exam में रजिस्टर नहीं कर सकते, राइट। उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा, मॉक एग्जाम देने पड़ेंगे, तो वो थोड़ा क्राइटेरिया है 30 डेज का इसलिए। लेकिन मॉक एग्जाम आपको कंपलसरी देने ही देने हैं कि दोनों मॉक एग्जाम देने के बाद ही और 70% ज़्यादा स्कोर करने के बाद ही आप final exam में अपीयर हो पाएंगे, उसे अनलॉक कर पाएंगे। तो ये तो हो गया हमारा तीसरा क्वेश्चन का आंसर। जो आज का हमारा चौथा क्वेश्चन है वो है certification से रिलेटेड कि एग्जाम क्लियर करने के बाद फाइनल हमें कोई certification मिलेगा या नहीं मिलेगा। देखिए हाँ, जब आप final exam क्लियर कर लेंगे आपको एक certification मिलेगा, उसकी भी कोई फीस या कोई भी किसी तरह चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको certification मिलेगा। साथ में जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं इस तरह का certification होगा और साथ में इस तरह का आपको बैच देखने को मिलेगा जो आप अपने LinkedIn प्रोफाइल में अटैच कर सकते हैं और जिससे आप सर्टिफाई हो सकते हैं कि आपने यहाँ investment foundation program को कंप्लीट करा है। तो ये दोनों चीज़ें आपको final exam क्लियर करने पे ज़रूर मिलेंगी, ठीक है। तो आज का जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है वो है कि इस एग्ज़ाम को देने के लिए क्या ये ऑनलाइन हमें अपीयर होना पड़ेगा या कोई एग्ज़ाम सेंटर हमें अलॉट होगा। देखिए it's online based program, it's a totally online program. आपको किसी भी तरह के एग्ज़ाम सेंटर पे नहीं जाना, आपको ऑनलाइन ही सब कुछ देना है। मॉक एग्जाम्स आपको ऑनलाइन देने हैं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए प्रैक्टिस बैंक जो आपको मिलेगा once you register for this program वो भी ऑनलाइन है। final exam भी आपको ऑनलाइन ही देना है, उसके लिए कोई भी किसी तरह का सेंटर अलॉट नहीं होगा कि आपको किसी सेंटर पे जाने की ज़रूरत है उसके बाद आपको इस एग्जाम को देना है फिर आपको क्लियर करना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऑनलाइन बेस्ड प्रोग्राम है, आप जैसे ही अपने मॉक एग्जाम्स को क्लियर कर लेंगे आप final exam को अनलॉक कर लेंगे और आप उस final exam को ऑनलाइन बेस्ड अपने घर से ही दे सकते हैं, राइट। तो ये हो गया हमारे पांचवें क्वेश्चन का आंसर कि ऑनलाइन है या किसी सेंटर में हमें जाना पड़ेगा। नहीं, it's a totally online based program, right. तो आज का जो सिक्स क्वेश्चन है वो है रिलेटेड टू एग्जाम के पैटर्न से कि एग्जाम का पैटर्न कैसा होगा, whether it will be a एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम और यहाँ पे हमें रिटन रिस्पॉन्स सबमिट करना पड़ेगा टाइप करके। See it's a totally MCQ based program. आपको सारे जो भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे सारे एमसीक्यू बेस्ड होंगे और जो final exam आपको देखने को मिलेगा उसमें आपको हंड्रेड क्वेश्चन करने को मिलेंगे जो सारे टोटली ही एमसीक्यू बेस्ड होंगे, जिसमें आपको कोई भी रिटर्न रिस्पॉन्स सबमिट नहीं करना। तो it's a totally MCQ based program. तो वहाँ पे आपको कोई भी रिटर्न रिस्पॉन्स सबमिट करने की कोई भी ऐसे क्वेश्चन ही नहीं होंगे, राइट। टोटल प्रोग्राम ही एमसीक्यू बेस्ड है। तो ये हो गया हमारा सिक्स क्वेश्चन कवर यहाँ पे। तो आज का जो हमारा फाइनल क्वेश्चन है which is related to the final exam कि यहाँ पे आपको final exam को देने के लिए कितने अटेम्प्ट मिलेंगे। देखिए यहाँ पे final exam को देने के लिए आपको दो अटेम्प्ट मिलेंगे जो आपको 180 डेज के अंदर देने हैं from the date of registration. अब यहाँ पे from the date of registration का मतलब क्या है? यहाँ पे ये मतलब है कि जिस दिन से आप रजिस्टर करते हैं उस दिन से आपको 180 दिन मिलते हैं इस प्रोग्राम को कंप्लीट करने के लिए, और उन्हीं 180 दिन में आपको दो अटेम्प्ट मिलेंगे final exam को देने के लिए। बाई चांस आप पहले अटैम्प्ट में क्लियर नहीं कर पाते final exam तो आपको दूसरा अटैम्प्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा जिसकी कोई फीस चार्ज नहीं होगी या किसी भी तरह की कोई भी कॉस्ट नहीं होगी इन्वॉल्व, राइट। तो यहाँ पे आपको दो अटैम्प्ट देखने को मिलेंगे final exam को देने के लिए कि अगर आप final exam एक बारी में क्लियर नहीं कर पाए तो आपको दूसरा अटैम्प्ट भी देखने को मिलेगा यहाँ पे, राइट। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस प्रोग्राम की एक ही रिक्वायरमेंट है कि आपको इस प्रोग्राम को 180 डेज में कंप्लीट करना है। तो 180 डेज के अंदर आपको दो अटैम्प्ट देखने को मिलेंगे। बाई चांस आप एक नहीं कर पाते, दूसरे अटैम्प्ट में आपको इस एग्जाम को क्लियर करना होगा, राइट। तो ये थी इस प्रोग्राम के बारे में सारी डिटेल्स। अगर आपके अभी भी कोई क्वेश्चंस या डाउट बाकी हैं तो आप डायरेक्टली मुझसे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। और आप मुझे साथ ही साथ comment box में कमेंट करके भी अपने क्वेश्चंस या डाउट पूछ सकते हैं, मैं उनका रिस्पॉन्स ज़रूर करूंगा, राइट। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि Part 2 को समझने के लिए आपको Part 1 की वीडियो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा या आपको डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। आप डायरेक्टली जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं ताकि आपको Part 2 और Part 1 बहुत अच्छे से समझ आए और आप डिसीजन ले पाएँ कि आपको इस प्रोग्राम में इनरोल होना है या नहीं होना है, राइट। तो गाइज यही था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करना मत भूलिएगा ताकि वो भी इस प्रोग्राम के बारे में जान पाएँ और इस प्रोग्राम में इनरोल हो पाएँ, जो कि आपको एक प्रेस्टीज इंस्टीट्यूट से certification देखने को मिलता है, जो कि एक फ्री ऑफ कॉस्ट certification है। तो इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा और जाते जाते चैनल को subscribe कर दीजिए, बेल icon को प्रेस कर दीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाले ऐसे free education, free courses के बारे में वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँचते रहें। Thanks for watching guys.